अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की मेरी वीडियो लीमू के पौधे के बारे में है। लीमू का पौधा अगर आपके घर में लगा है और फिर वो फल नहीं देता है, उसको लगे हुए काफ़ी अरसा हो चुका है, या फिर उस पर अगर फ्लावरिंग होती है तो फ्लावरिंग सूख कर उसके फूल गिर जाते हैं और इसमें से फल प्रोड्यूस नहीं हो पाता है, और अगर फल प्रोड्यूस हो भी जाता है तो उसका फल गिर जाता है और मुकम्मल तौर पर तैयार नहीं होता। तो इन सब मसलों का हल आज की इस वीडियो में है। इसके लिए आपको चार बातों पर अमल करना होगा। अगर आप इन चार बातों पर अमल करेंगे तो आपका नींबू का पौधा फलों से भर जाएगा। तो आज की ये वीडियो आपके लिए है। इसमें जो सबसे पहली बात है वो ये है कि आपको अपने नींबू के पौधे की कटिंग करनी चाहिए। हमारे घरों में उमूमन जो नींबू के पौधे होते हैं वो दरख्त की सूरत इख्तियार कर लेते हैं, लेकिन हम कभी उसकी कटिंग नहीं करते। ऐसा करने से पौधा कभी भी ग्रो नहीं कर पाता, उस पर कभी भी फ्लावरिंग या फ्रूटिंग नहीं होती। इसलिए आप लीमू के पौधे की जितनी ज़्यादा कटिंग करेंगे आपका पौधा उतने ही ज़्यादा फ्रूटिंग करेगा। लिहाजा आप सितंबर और अक्टूबर के महीनों में सर्दी शुरू होने से पहले अपने लीमू के पौधे की कटिंग कर दिया करें। जितनी ज़्यादा आप उसकी कटिंग करेंगे, कटाई छटाई करेंगे, तो तकरीबन आपको फरवरी और मार्च के महीने में इस पे बहुत ज़्यादा फ्रूटिंग और फ्लावरिंग मिलेगी। इसलिए आप लीमू के पौधे की कटिंग सर्दी स्टार्ट होने से पहले किया करें। और उसके बाद जो दूसरी बात है वो है लीमू के पौधे की खाद। लीमू के पौधे को जब तक आप खाद नहीं डालेंगे तो आपके पौधे की ग़िज़ाई अज्जा पूरी नहीं होंगी और आपका पौधा अच्छे तरीके से फ्रूटिंग नहीं दे पाएगा। तो इसके लिए जो खाद है वो है, आपने तकरीबन पाँच लीटर पानी में पचास ग्राम सरसों की कली, पचास ग्राम नीम की खली और एक चम्मच ऑर्गेनिक पोटाश डाल देना है और फिर इसको अच्छे तरीके से आपने हल कर देना है। अच्छे तरीके से हल कर देने के बाद अब आपने ये खाद अपने पौधे में डाल देनी है। लेकिन खाद डालने से पहले आपने ये ज़रूर चेक करना है कि आपके पौधे की मिट्टी को खुश्क होना चाहिए और पौधे को पानी की ज़रूरत महसूस होनी चाहिए। मैं हमेशा अपनी हर वीडियो में आपको बताती हूँ कि पौधे को पानी देने का सही टाइम वही होता है जब पौधे की मिट्टी खुश्क होती है। तो आप अपने हाथ की फिंगर की मदद से मिट्टी को थोड़ा सा खुरच कर चेक कर लिया करें। अगर इसके नीचे की एक इंच तक मिट्टी खुश्क है तो इसका मतलब ये है कि पौधे को पानी की ज़रूरत है। तो अब आप इसमें पानी या खाद डाल सकते हैं। इससे पौधा आपका बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से ग्रो करता है, क्योंकि अगर मिट्टी में पानी खड़ा रह जाए तो उसकी जड़ों का फंगस लग जाता है, काई लग जाती है और पौधा जल जाता है। इसलिए पौधे को पानी हमेशा उस टाइम देखें जब पौधा, जब मिट्टी होगी वो खुश्क होगी। तो आप ये खाद उस टाइम पे पौधे में डाल दीजिए।
तीसरी बात यह है कि जब भी आप अपने पौधे को खाद डालने के बाद जिस जगह पे रखेंगे वो हमेशा सूरज सनलाइट वाली जगह होनी चाहिए, क्योंकि सूरज की रोशनी में नींबू का पौधा बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग और फ्रूटिंग करता है। इसलिए आपने किसी ऐसी जगह पर इसको घर में रखना है जहां पर दिन की छः से आठ घंटे की धूप इस पर पड़ती हो। तो छः से आठ घंटे की धूप पौधे की हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होती है। सर्दियों में आप इसको छः से आठ घंटे की धूप लगवाइए और गर्मियों में आप इसको तीन से चार घंटे की धूप भी दे सकते हैं। इससे पौधे पे फ्रूटिंग और फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि गर्मियों में टेम्परेचर ज़्यादा होता है और सर्दियों में टेम्परेचर कम होता है। इसलिए गर्मियों में आप कम टेम्परेचर इसको दीजिए, ऐसी जगह रखिए जहां पे तीन से चार घंटे की धूप पड़े और सर्दियों में आप तकरीबन छः से आठ घंटे की धूप में इसको रख दीजिए। इससे आपका नींबू का पौधा बहुत ज़्यादा फ्रूटिंग देगा और बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा। इसके बाद अगर आपका नींबू का पौधा ज़मीन के अंदर लगा हुआ है फिर आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसकी जड़ें ज़मीन के अंदर बहुत ज़्यादा फैल जाएंगी, इसलिए आपको फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो लामहदूद तरीके से उनके पास फुल स्पेस होता है, वो फैल जाती हैं। लेकिन अगर आपके पास नींबू का पौधा एक गमले में लगा हुआ है तो इसके लिए आपने इसकी कटिंग करने के बाद इसको गमले से बाहर निकाल लेना है और गमले से बाहर निकालने के बाद आपने इसका पूरा रूट बॉल बाहर निकालना है। रूट बॉल समेत आपने इसको बाहर निकालना है और निकालने के बाद आप इसके तकरीबन तो आधे से भी कम हिस्से जो नीचे वाली इसकी रूट होती हैं वहां से आपने इस पौधे की नीचे वाली रूट को तोड़ देना है। इसकी नीचे वाली रूट को जब आप तोड़ेंगे तो तकरीबन इसकी जो नई रूट स्टार्ट होंगी उससे पौधा बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करेगा। इसलिए क्योंकि जो नींबू का पौधा होता है वो अमूमन उसकी ग्रोथ या उसकी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग इसलिए भी स्टॉप हो जाती है क्योंकि गमले में उसकी जो रूट बॉल है वो फुल हो जाता है, उसको स्पेस नहीं मिलती है, इसलिए भी पौधा जो है उसकी ग्रोथ रुक जाती है। तो अगर अच्छी धूप, पानी, हवा और खाद सब चीज़ें देने देने के बावजूद आपका पौधा फल ना दे, इसलिए आपको उसकी पहले कटाई करनी है और फिर उसके बाद उसको रूट बॉल समेत बाहर निकालिए, उसके नीचे वाले हिस्से को थोड़ा थोड़ा तोड़ दीजिए, मिट्टी में से उसकी जड़ों को तोड़िए और फिर आप खाद डालकर पौधे को एक गमले में नई मिट्टी डालिए जो खाद से बनी हुई हो। जैसे अगर आप इसके लिए कोई और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरे यूट्यूब चैनल का विजिट कीजिए। मैंने खाद मिट्टी से, ताकतवर मिट्टी से रिलेटेड बहुत सी वीडियो बनाकर रखी हुई है जो कि खाद बनाने के लिए बहुत अच्छी होती हैं और फ्लावरिंग और फ्रूटिंग प्लांट्स के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। तो आप मेरे यूट्यूब चैनल का विजिट कीजिए और वो वीडियो देखिए, तो वो मिट्टी भी आप तैयार करके इस गमले में डाल सकते हैं। उसके बाद आप इस जो रूट बॉल है इसको वापस उठाकर उस मिट्टी में गमले में लगा दीजिए और फिर आप ये fertilizer इस पौधे को तकरीबन उसी टाइम आपने नहीं देना है।
बल्कि इस पौधे को तकरीबन 10 से 15 दिन गुजरने के बाद आपने ये fertilizer देना है, जब उसकी नई ब्रांचें थोड़ी थोड़ी स्टार्ट हो जाएंगी। तो ये fertilizer आप ये खाद अपने पौधे को महीने में सिर्फ एक बार दे सकते हैं। इससे आपका पौधा बहुत ज़्यादा ग्रो करेगा, इसकी फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा होगी, उसकी फ्रूटिंग भी बहुत ज़्यादा होगी। आज की वीडियो के हवाले से अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं इंशाल्लाह आपको इसका ज़रूर जवाब दूंगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मेरी वीडियो पर आने का आपका बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।